उत्राखंड, हिमाचल और गुजरात के बाद अब बीजेपी ने मद्यप्रदेश में भी यूनिपॉम सिविल कोर्ट पर दाउं चला है वोके मंत्री शिवराद सिंग चौहार ने एलान किया है कि वो राज्य में इस पर एक कमेटी बनाने जा रहे हैं शिवराद सिंग का कहना है कि वो समान नागरिक सहिता को लागू करने के पक्षधर है और उन्होंने ये भी कहा है कि एक देश में दो विधान क्यों चले एक ही विधान होना चाहिए यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट पर पहले भी वो प्रदेश वो राज्य जिनमें बीजेपी की सरकार है जिनमें हिमाचल, उत्राखंड और गुजराच शामिल है वो वहाँ पर जो समुखे मंत्री हैं अपने बयान दे चुके हैं आज शिवराच सिंग चौहान ने भी कहा है कि एक कमेटी बनाए जाएगी क्यूंकि देश में दो विधान नहीं होने चाहिए यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट के वो पक्षदर है और इसी के चलते अब आगे वो कारवाई जल्द करेंगे मध्यप्रदेश सरकार का यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट पर ये बड़ा दाओं है सिएम शिवराच सिंग चौहान ने ये एलान किया है कि यू सी सी के लिए एक कमेटी बनाने वो जा रही है और बीजेपी का भी यही मानना है बीजेपी के मोखे मंतरी शिवराच सिंग चौहान ने भी यही कहा है यहां सक्ता में बीजेपी है लेकिन अब वो यू सी सी की बात कर रही है जो की एक नौटंकी है अब इनफॉर्म सिविल कोर्ट की बात पहले हिमाचल में की उत्राखन के की गुजरात में की अब मध्य परदेश में भी उनिफॉर्म सिविल कोर्ट लागू होगा ऐसा वादा किया रहा जा रहा है दावा किया रहा है समान नागरिक सहिता एक पत्नी रखने का अधिकार है तो यह कई पत्नी सब के लिए होनी चाहिए फिर जादा क्यों होना चाहिए समान नागरिक सहिता पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्र शिवरा सिंग चोहान का ये ऐलान है बड़वानी के सिंधवा में गुरुवार को एक सभा के दोरान उन्होंने एमपी में समान नागरिक सहिता लागू करने के लिए कमेटी बनाने की गोश्रा की और पूरे देश में समान नागरिक सहिता लागू करने की मांगी इस जोरान शिवरा सिंग ने मध्यब की आर में धर्मांत्रन और लव जिहाद का मुद्दा भी उठाया खुद जमीन नहीं ले सकते तो कोई आदिवासी के नाम से जमीन ले ली और कई बद महां से ऐसे भी आ गए हैं जो किसी आदिवासी बेटी से साधी कर लेते और साधी करका उसके नाम से जमीन ले लेते आज मैं जागरण की अलगी जगाने आया हूँ बेटी से साधी की और जमीन ले ली मैं तो इस बात का पखिदार हूँ कि भारत में अब समय आगया है कि एक समान नागरिक सहीता लागू होनी चाहिए एक से ज़्यादा साधी क्यों करे कोई एक देस में दो विधान क्यों च शिवरा सिंग चौहान के अलान को कॉंग्रिस 2023 में होने वाले MP विधान सबा चुनाव के लिए दाउं के रूप में देख रही है। संकल्पू के सूची में समान नागरिक सहीता पहले से शामिल है और बीटे कुछ समय से इसे लागू कराने की मांग पकड़ रही है। हुआ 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 है